I welcome you all my dear students to my channel Ingenious Study. आज की story है The Pen and Pencil, कलम और पेंसिल। ओके, तो आज की story हम, हम रीड करेंगे, ट्रांसलेट करेंगे, हार्ड वर्ड सीखेंगे काफ़ी सारे, Grammar आपको पता चलेगी कौन सा tense लगा हुआ है, एक्टिव वॉइस है या पैसिव वॉइस है, वर्ब की कौन सी फॉर्म है और स्ट्रक्चर कौन सा स्ट्रक्चर है, ठीक है, और कैसे आप इन सेंटेंसेस को डे टू डे लाइफ में यूज़ कर सकते हैं, अपने खुद के बनाए हुए सेंटेंसेस उसी स्ट्रक्चर पे बेस्ड, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो ये क्लास Reading comprehension की बहुत ही बेहतरीन क्लास होने वाली। आपको इंग्लिश पढ़ते जरूर आता है लेकिन उसको ट्रांसलेट करते भी आपको आना चाहिए। ओके, तो यहाँ से हम सीखना स्टार्ट करते हैं। एक एक वर्ड का Hindi मीनिंग मैंने नीचे लिखा हुआ है ताकि आपको काफ़ी हेल्प हो सके समझने में। ओके, वन डे, एक दिन, काफ़ी सिंपल है, थोड़ा सा रुकते हैं इसलिए यहाँ पर कॉमा लगा है। वन डे, एक दिन, अ पेन, एक पेन, एंड और अ पेंसिल, एक कलम ने क्या किया। देखो पहली बार इस पेन का जिक्र हो रहा है इसलिए अ पेन लिखा हुआ है, ठीक है, और पेंसिल का जिक्र पहली बार हो रहा है इसलिए अ पेंसिल लिखा हुआ है। जब दोबारा से पेन और पेंसिल की बात होगी तो हम इसको द बोलेंगे, क्योंकि अभी ये क्या था, इनडेफिनिट था इसलिए अ, और दोबारा जब इस्तेमाल होगा तो ये डेफिनेट हो जाएगा, हमें पता होगा किस पेन की बात हो रही, किस पेंसिल की बात हो रही, तो आर्टिकल द लगाकर उसको हम लिखेंगे। ओके, ठीक है। तो एक दिन क्या हुआ, अ पेन, एक पेन और एक पेंसिल ने क्या किया, फाउंड मतलब पाया। देखो फाइंड यानी क्या होता है, पाना, उसी की पास्ट फॉर्म है फाउंड, वर्ब की second form, past indefinite tense बोलते हैं इसको, ठीक है। हाँ, तो पेन और पेंसिल ने क्या पाया, उन्होंने क्या महसूस किया, पाया देमसेल्व्स मतलब खुद को, खुद को। ये दो लोग हैं ना, देखो दो चीज की बात हो रही है ना, पेन और पेंसिल, तो प्लूरल हो गया है ना, इसलिए देमसेल्व्स लिखा है, है ना, ठीक है, देमसेल्व्स। ओके, देमसेल्व्स कैसे बनता है प्लूरल आपको पता होना चाहिए, देमसेल्व्स पढ़ते हैं इसको। ओके, तो पेन और पेंसिल ने पाया खुद को, क्या पाया, सिटिंग मतलब बैठा हुआ पाया, है ना, sitting next to each other, क्या मतलब है, नेक्स्ट टू मतलब बाजू में, ईच अदर मतलब एक दूसरे के, एक दूसरे के बाजू में बैठा हुआ पाया पेन और पेंसिल ने एक दिन खुद को, है ना, आपस में। कहां पर, ऑन अ डेस्क, ऑन यानी पर, किस पर, अ डेस्क, एक, एक डेस्क पर, एक डेस्क के ऊपर आजू बाजू एक दूसरे के बैठा हुआ पाया उन्होंने, वो बैठे हुए थे आजू बाजू पेन और पेंसिल, ठीक है। फिर क्या हुआ, इट वॉज लेट आफ्टरनून, ये क्या थी, दोपहर का समय था, काफ़ी एकदम फुल दोपहर का समय था, लेट आफ्टरनून। जब भी आप किसी टाइम को, को बताते हैं ना, टाइम को या वेदर को जब आप बताते हैं, किसी दिन की बात जब आप बात करते हैं तो इट से उसका जिक्र किया जाता है। जैसे मैं बोलूँ कि आज संडे है तो कैसे बोलूँगा, इट इज़ संडे टुडे, ऐसे बोलेंगे हम, सही तरीका ये है।
आज बहुत गर्मी है, इट्स वेरी हॉट टुडे। तो जब भी आप किसी दिन का, किसी वेदर की जब बात करते हैं तो यहाँ पर भी समय की बात की जा रही, आफ्टरनून की बात कर रहे हैं ना, इसलिए इट से सेंटेंस की शुरुआत करते हैं। तो इट वॉज लेट आफ्टरनून मतलब दोपहर का समय था। एंड और they didn't have much work to do. And they, they किसको बोला, इस पेन और पेंसिल को, दे मतलब उनके पास, दे डिडंट हैव, देखो हैव कब लगाते हैं, किसी के पास कुछ होना को, है ना, और ये पास्ट इंडेफिनिट tense का नेगेटिव, इसलिए डिड नॉट को डिडंट बोलते हैं, क्या बोलते हैं, डिडंट, और ये बेस फॉर्म लगती इसलिए हैव लगेगा यहाँ पर, हैड नहीं लगाएंगे, है ना, पास्ट है लेकिन हैड क्यों नहीं लगेगा, क्योंकि डिड लग गया, वो पास्ट वाली फॉर्म यहाँ आ गई तो यहाँ बेस फॉर्म लगती है, ठीक है। तो क्या हुआ, they didn't have much work, क्या मतलब है इसका, दे डिडंट हैव यानी उनके पास नहीं था, मच वर्क मतलब ज्यादा काम, टू डू यानी करने को, करने के लिए, उनके पास ज्यादा काम नहीं था करने के लिए, किसके पास, पेन और पेंसिल के पास ज्यादा काम नहीं था। तो क्या हुआ, दे स्टार्टेड टॉकिंग, समझ गए। स्टार्ट का मतलब क्या होता है, शुरू कर देना, उसी की पास्ट फॉर्म में ईडी लगा दिए तो स्टार्टेड वर्ब की सेकंड फॉर्म बन गई, पास्ट इंडेफिनिट tense है ना। तो उन्होंने क्या कर दिया, शुरू कर दिया, क्या, टॉकिंग यानी बात करना। तो जब भी आप स्टार्ट वर्ब का इस्तेमाल करते हैं ना, और क्या चीज स्टार्ट की गई अगर वो लिखना है तो उसकी आईएनजी फॉर्म लगाकर ही लिखते हैं। जैसे मैं बोलूं उन्होंने जाना शुरू कर दिया, दे स्टार्टेड गोइंग, उन्होंने खेलना शुरू कर दिया, दे स्टार्टेड प्लेइंग। तो जनरली हम ना शुरू कर दिया ऐसा नहीं, शुरू जैसे मैं बोलूं वे खेलने लगे, इस टाइप का सेंस आता है, खेलने लगे, वे बात करने लगे, ये वाला सेंस आता है ना। दे स्टार्टेड टॉकिंग मतलब उन्होंने बात करना शुरू कर दिया या वे बात करने लगे, ये इसका सेंस समझो, वे बात करने लगे। जैसे मैं बोलूं वे जाने लगे, दे स्टार्टेड गोइंग, वे हंसने लगे, दे स्टार्टेड लाफिंग, वे पढ़ने लगे, दे स्टार्टेड स्टडिंग। तो इस टाइप से वो पढ़ाने लगा, ही स्टार्टेड टीचिंग। तो कुछ करने लगे वाले सेंस के लिए आप स्टार्ट का, स्टार्ट वर्ब का इस्तेमाल करते हैं, और जब स्टार्ट वर्ब का इस्तेमाल करते हैं तो आगे जो वर्ब आती है वो आईएनजी फॉर्म में आती है। अब एक और वर्ब आपने सुना होगा, बिगिन का मतलब भी तो शुरू करना ना होता है, बिगिन, और इसी की पास्ट फॉर्म क्या होती है, बिगेन, बी ई जी ए एन, ये वी टू है, है ना। अगर मैं स्टार्टेड, ये जो पास्ट फॉर्म है स्टार्ट की, वो ना लगाऊं और बिगेन की पास्ट फॉर्म अगर लगा दूं तो तब भी शुरू कर दिया होगा, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आगे जो वर्ब है ना ये आईएनजी फॉर्म में नहीं आएगी, फिर टू प्लस वी वन में लिखना पड़ेगा। बिगिन के साथ टू प्लस वी वन आता है। जैसे दे बिगिन, बिगिन की पास्ट फॉर्म बिगेन बोलना पड़ेगा, दे बिगेन टू टॉक ऐसा बोलना पड़ेगा, है ना। वे बात करने लगे, दे बिगेन टू टॉक। वह पढ़ाने लगा, ही बिगेन टू टीच। वो जाने लगा, ही बिगेन टू, ही बिगेन टू गो, इस टाइप से।
तो बिगिन के साथ जब कोई वर्ब लगाते जो आप चालू कर दिया आपने करने लगे, तो उसको टू प्लस वर्ब की बेस फॉर्म के साथ लिखते और स्टार्ट के साथ वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगाते जो काम आपने स्टार्ट कर दिया। ये कुछ Grammar की चीज़ें, रूल है, आप डेली रीडिंग कीजिए, इस तरीके से आपको सारे रूल याद हो जाएंगे, आप गलती नहीं करेंगे। ओके, तो फिर से एक बार मैं बता देता हूँ। One day a pen and a pencil found themselves sitting next to each other on a desk. Desk के ऊपर पेन और पेंसिल ने खुद को पाया, आ, बैठे हुए आसपास एक दूसरे के बाजू में। It was late afternoon and they didn't have much work to do. काफ़ी दोपहर का समय था ये और उनके पास कुछ ज़्यादा काम नहीं था करने को। They started talking, तो उन्होंने बात करना शुरू कर दिया पेन और पेंसिल ने। फिर क्या हुआ? The pen asked, देखो अब द पेन बोला, इसके पहले अ पेन पहली बार जिक्र हो रहा था, दोबारा जिक्र हो रहा है, तो डेफिनेट चीज है, हमें पता है किस पेन की बात हो रही है, इसलिए आर्टिकल द लगेगा, द पेन। और यहाँ द का मीनिंग भी निकलता है, उस पेन ने या वह पेन, ये मीनिंग निकलता है। द पेन आस्क्ड, उस पेन ने, यहाँ इसका मीनिंग लिखा उस, उस पेन ने, आस्क क्या ने पूछना होता है, ईडी लग गया, आस्क्ड पूछा, V two past form. The pen asked, उस पेन ने पूछा, और किससे पूछा उसको डायरेक्ट लिखना है, द पेंसिल, पेंसिल से पूछा। आपको बीच में कोई प्रेपोजिशन नहीं लगानी, he asked to the pencil नहीं, ये सीधे आपको लिखना पड़ता है ऑब्जेक्ट। ये वर्ब ऐसी है जिसके बाद डायरेक्ट आप ऑब्जेक्ट को लिख सकते हैं, किसको पूछा उसको डायरेक्ट आप लिख दो, टू वगैरह कुछ नहीं लगाना है, है ना। द पेन आस्क्ड, पेन ने पूछा किसको, द पेंसिल, पेंसिल से पूछा। क्या पूछा, देखो यहां पर इन्वर्टेड कॉमा है, यहां से लेकर के कहां तक, यहां तक ये सवाल पूछा जा रहा है। देखो क्वेश्चन मार्क, क्या पूछा, don't you feel, don't you feel sad, क्या तुम अनुभव नहीं करते, डोंट यू फील, क्या तुम अनुभव नहीं करते, सैड मतलब बुरा, क्या तुम्हें बुरा नहीं लगता, ये मीनिंग है। डोंट यू फील सैड, क्या तुम्हें बुरा नहीं लगता, दैट की एवरी टाइम, कि हर समय, समवन मतलब कोई भी, कोई भी है ना, कोई यूजेस मतलब इस्तेमाल करता है। देखो प्रेजेंट इंडेफिनिट tense आ गया, देखो ये भी डोंट यू फील, तुम्हें ऐसा नहीं लगता, ता ते ती पे खत्म होता है सेंटेंस। देखो तो don't you feel sad that every time someone uses you, कि हर समय कोई ना कोई यूज करते रहता है, इस्तेमाल करते हैं, है ना। यू मतलब तुम्हें, है ना, तुम्हें कोई इस्तेमाल करता है किसी भी वक्त कभी भी। यू गेट, तुम हो जाती हो। देखो यू के साथ गेट्स नहीं लिखना है ना, यू के साथ आई और यू के साथ वर्ब में एस आई एस नहीं लगाते प्रेजेंट इंडेफिनिट tense में, है ना। यू गेट, तुम हो जाती हो, क्या हो जाती हो, शॉर्टर मतलब छोटी, और भी ज्यादा छोटी, शॉर्टर, है ना। तो क्या बोल रहा है, don't you feel sad, pen पूछ रहा है, जो पेन है वो पेंसिल से क्या पूछ रहा है, क्या तुम बुरा फील नहीं करती, तुम्हें बुरा नहीं लगता, दैट एवरी टाइम, कि हर वक्त समवन यूजेस यू, कोई तुम्हें इस्तेमाल करता है, यू गेट शॉर्टर, और तुम छोटी हो जाती हो।
तब क्या होता है, द पेंसिल रिप्लाइड। देखो reply, R E P L Y, reply, उसी की पास्ट फॉर्म क्या है, वाई को हटा दिए, है ना, पी एल वाई, वाई को हटा दिए और आई ई डी लगा दिए तो पास्ट फॉर्म बन गई रिप्लाइड, सही है। द पेंसिल रिप्लाइड, तब देखो अब यहाँ पर द पेंसिल बोला है ना, पहले बार तो पेंसिल ही लिखा था अ पेंसिल, अब दोबारा जिक्र हो रहा है तो आर्टिकल द लग गया, तो इसका मीनिंग भी उस पेंसिल ने, द पेंसिल, उस पेंसिल ने, रिप्लाइड मतलब जवाब दिया। क्या जवाब दिया, देखो यहाँ से लेकर के यहाँ पर क्या बोला, आई फेल्ट, मुझे लगता था, फील यानी लगना, उसी की पास्ट फॉर्म है, देखो फील की पास्ट फॉर्म है फेल्ट, देखो यहाँ फील की प्रेजेंट फॉर्म थी, पास्ट फॉर्म है, मतलब मुझे लगता था, ये मीनिंग आया। आई फेल्ट मुझे लगता था, सैड मतलब बुरा, या मैं बुरा फील करती थी, या मैं, मुझे बुरा लगता था। कब, in the beginning, in the beginning मतलब शुरुआत में, शुरुआत में मुझे बुरा लगता था, बट लेकिन देन तब आई सॉ, सी आने होता है देखना, उसी के पास्ट फॉर्म है सॉ, तब मैंने देखा, देन आई सॉ, तब फिर मैंने क्या देखा, देखा क्या देखा, द ब्यूटीफुल मतलब सुंदर, क्या ड्राइंग्स मतलब सुंदर चित्रों को मैंने देखा, है ना। दैट मतलब जिसे, आई हेल्प्ड मैंने मदद की, ड्रॉ मतलब बनाने में, जिसे ड्रॉ करने में मैंने मदद की, एंड और आई रियलाइज्ड और मैंने माना या मैंने महसूस किया, हाउ लकी आई एम, कितनी लकी हूँ मैं, कितनी लकी हूँ मैं, ये चीज मैंने महसूस की, ये चीज मैंने मानी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, द पेंसिल ने क्या जवाब दिया, द पेंसिल रिप्लाइड कि I felt sad in the beginning, मुझे शुरू में तो बुरा लगता था, है ना, बट देन लेकिन तब I saw the beautiful drawings that I helped draw, लेकिन फिर मैंने देखी सुंदर सी ड्राइंग जो मैंने मदद की थी, दैट आई हेल्प जिसे मैंने मदद की थी ड्रॉ बनाने में, एंड आई रियलाइज्ड और मैंने माना, हाउ लकी आई एम कि कितनी लकी हूँ मैं, ये बात मैंने स्वीकार की, मान ली। आपको ऐसा नहीं लगना चाहिए, देखो एक चीज यहाँ पर आपको ऐसा लग रहा होगा, sir how lucky I am, देखो ये जो स्ट्रक्चर, ये क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है, क्वेश्चन मार्क नहीं है, ये तो बता रही कि मैं कितनी लकी हूँ, तो क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है। अगर ये क्वेश्चन होता, जैसे मैं बोलूँ तुम कितनी भाग्यशाली हो, तो मैं कैसे सवाल पूछता, तो ऐसा पूछता ना, how lucky, L U C K Y, lucky, you are नहीं बोलूंगा, आर यू लिखना पड़ेगा, आर यू। ये क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछते हैं तो हेल्पिंग वर्ब पहले आ जाती है और सब्जेक्ट बाद में आ जाता है, लेकिन यहाँ पर सब्जेक्ट पहले और हेल्पिंग वर्ब बाद में है, ऐसा क्यों? क्योंकि वो क्वेश्चन नहीं है, इंटेरोगेटिव सेंटेंस नहीं है। ये जो हाउ है ये जस्ट एक कंजंक्शन के जैसे काम कर रहा है, ठीक है, ओके, सवाल पूछने के लिए काम नहीं कर रहा है, डब्ल्यू एच फैमिली के वर्ड के जैसे ये काम नहीं कर रहा है, एज अ कंजंक्शन यूज किया जा रहा है इस वर्ड को, ओके, इसलिए ऐसा स्ट्रक्चर रहेगा, है ना, ओके। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है।
ठीक है, फिर क्या हो रहा है, ये पेंसिल ने जवाब दिया। फिर आगे क्या है, बी थैंकफुल, आपको बताया जा रहा है बी मतलब होता है होना, बी यानी क्या होता है होना, बी यानी होइए, हमें, हमें एडवाइस दी जा रही, सलाह दी जा रही, बी थैंकफुल होइए, क्या होइए, आभारी बनिए, आभार व्यक्त करना सीखिए। फॉर यानी के लिए, किस चीज के लिए, व्हाट यू आर, जो तुम हो, जो आप हैं ना, उसके लिए अपने आप को आभार व्यक्त कीजिए, उसका शुक्रिया अदा कीजिए। आप जो हैं बहुत बढ़िया हैं, अच्छे हैं, अपनी गलतियां मत निकालिए, जै-, जो जैसे हैं आप वैसे ही अच्छे हैं, उसके लिए आप क्या कीजिए, भगवान का शुक्रिया अदा, अदा कीजिए, आभार व्यक्त कीजिए, आभारी बनिए। ठीक है, तो यहाँ से फिर व्हाट यू आर, ये सवाल नहीं पूछा जा रहा है। अगर सवाल पूछते तो ऐसा लिखते ना, व्हाट आर यू लिखते हैं, ऐसा लिखते ना, ये क्वेश्चन पूछते तो, लेकिन क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है, बताया जा रहा है be thankful for what you are, जो आप हैं उसके लिए आप आभार व्यक्त कीजिए, आभारी बनिए। तो ये इंटरोगेटिव स्ट्रक्चर ऐसा होता है। जैसे मैं बोलूँ आई डोंट नो, जैसे मैं बोला I don't know, I don't know, और यहाँ पर लिख दिया व्हाट इज योर नेम। अब ये सवाल पूछा क्या मैंने, मैं, मैं तो बता रहा हूँ आई डोंट नो, मैं नहीं जानता, व्हाट इज योर नेम, कि तुम्हारा नाम क्या है, ये सवाल नहीं पूछ रहा हूँ, इसलिए मैं क्वेश्चन मार्क नहीं लगाता। अब ये सेंटेंस सही है क्या, ये सेंटेंस गलत है। क्यों? I don't know what is your name, ये तो सवाल पूछ दिया, व्हाट के बाद हेल्पिंग वर्ब, फिर बाद में सर ये सब्जेक्ट आ गया, ये तो उल्टा स्ट्रक्चर है। तो सही सेंटेंस क्या होना था, I don't know what your name is, ऐसा होना था सही सवाल, है ना, व्हाट योर नेम इज, ये सही सवाल ऐसा होता है, व्हाट योर, नहीं सवाल तो है ही नहीं है, व्हाट योर नेम इज, ये सही सेंटेंस है। अगर आप किसी को बता रहे हैं ना कि मैं, मुझे नहीं पता आपका नाम क्या है, तो I don't know what your name is, ऐसे पूछा जा रहा है, ये ऐसा बताया जा रहा है। और जब आप पूछते हैं किसी को तुम्हारा नाम क्या है, तब आप कैसे बोलते हैं, ऐसे बोलते हैं ना, व्हाट इज योर नेम, और यहाँ पर आप क्या लगाते हैं, क्वेश्चन मार्क। तो ये चीज को समझो, ये जो व्हाट है ये सवाल पूछने के काम आया है, और ये जो व्हाट है ऊपर वाला, ये जस्ट इस सेंटेंस को और इस सेंटेंस को जोड़ने के काम आया है, कंजंक्शन का काम कर रहा है, और ये सवाल पूछने के काम में आ रहा है, डब्ल्यू एच फैमिली का वर्ड, वर्ड, ठीक है। तो ये कुछ Grammar की चीज़ें आप जितना ज़्यादा रीड करेंगे उतना ज़्यादा आप सीखेंगे, है ना। तो आप फिर से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और सारी स्लाइड्स को खुद से रीड करके ट्रांसलेट करने की कोशिश कीजिए, और जो जो रूल मैंने बताए उन्हें आप याद रखिए। जितना ज़्यादा आप रीडिंग करते हैं ना, उतना ज़्यादा आप इंग्लिश सीखते हैं, इंग्लिश सीखते हैं, Grammar भी सीखते हैं और स्पोकन इंग्लिश भी आप सीखते हैं। तो the more you read the more you learn. Okay, thank you very much my dear student. अगर वीडियो पसंद आती तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके मुझे बताना वीडियो आपको कैसी लगी। Thanks a lot.